परकाब बैक दोस्तों मेरा नाम है रूपा हूँ और आप से भी कसाओ करता हमारे यूटूब चैनल में आज मैं बात करने वह पांच ऐसे गाड़ेकार में जो 2020 और 2019 में सबसे जादा बेचा गया है और क्यों बेचा गया है क्या इसका रीजन है और यह जो भी गाड़िया है वह 150cc सेग्मेंट के उपार है और देर लाख रूपे से नीचे इन की प्राइजिंग है तो दोस्तों इस वीडियो को आखरी तक देखना बिल्कुल ही मत मिसकरना नहीं तो समझ में नहीं आएगा और नीचे सबस्क्राइब कर जो बटन है रटकलर मॉगा उसको क्लिक करके अब कर देना यह तो वीडियो की नोटिफिकेशन साब लोगों नहीं मिलेंगे तो दोस्तों इस लिस्ट में सबसे पहले जो गाड़ी आती है वो है अपाचे आटी आर वन सिक्स्टी फोर वी बी ए सिक्स मॉडल और बी एस फोर मॉडल एक्ट्यूली टूथ हो नाटी और बात करो दोनों गाड़ियों को मिला के अगर मां बात करो वन सिक्स्टी फूर वी की तो और मुस्तीन लाग पैसाट हजार प्लस यह गाड़ी बिग चुकी और सबसे ज्यादर सेलिंग बाइक है अभी फिलाल तो यह और इस गाड़ी की कॉलिटी नो डाउट बहुत डीज देखने को मिलता है दूर बैरल एक्जौश्ज देखने को मिलता है जो कि अगेन एब बहुत अच्छा साँंड प्रवाइड करता है इंडिन की बात को दो हांटर फिफ्टी नाइंट पॉंट सेवन इंजन के साथ आता है जो की पावर पूर पूर्प्न निकालत है 15. 14.6 बेच्ट पावर प्रोट आए जो टॉर्क आपको इस गार्ड में तर्क आपको इस गार्ड में तर्क और यह 5-speed gearbox के साथ आता और BS6 आ चुका है तो इसमें Catholic Converter भी देखने को बाता है 2019 and 2020 में सेकंड इस लिस्ट में है वो है यामा एपजी एस वर्जन 3 इसका बेचा जाता था यूनिट बेच चुक है 137,000 प्लस गाड़िया बेच चुके है यह सेकंड लिस्ट में है यह गाड़ी इतनी ज्याद क्यों बिकती वह भी बता दो काफी लोग सोचे कि यह अर इसका तो आंडरपावर है यह है वह यह गाड़ी इतनी ज्याद क्यों परचीस की जा रही है इस गाड़ी का स्मूधन ह इसका जो इंजिन है वो काफी अच्छा है काफी रिलाइबल है और काफी लॉंग टम के साब सो बहुत अच्छा है डिजाइन वाइस ओन और एडिकोईट है एलेडी है जिसका स्प्रेड उत्त अच्छा नहीं लगा लेकिन लो सीट है इसको कोई भी बंदा इस गाड़ी को चला सकता है जिसके हाइट काफी अच्छा है मस्कुलर लॉकिंग बाइक है टैंक भी काफी मस्कुलर आपको देखने इस गाड़ी का बात करें वो है बुलेट 350 याने रॉयल एंफिन बुलेट 350 के बात कर रहा हूँ यस इस गाड़ी का भी सेल्स रेट बहुत अच्छा है इन्वनेट 2020 और 2019 में ओवरॉल टैक 36,000 प्लस गाड़ी यह बेच चुके है इस गाड़ी किकर मैं बात करू तो यह प्राइजिंग आपको देना पड़ता है आल्मोस्ट 1.47 लाक वो भी जो बेस वेरियंट है उसका उ उन लोग के लिए गाड़ी बहुत सूइट करती है प्लस इसमें आपको मिलता है राउंड हैडलाइट काफी अच्छा पॉस्चर देखने मिलता है बैटने पर काफी अच्छी कम्यूटिंग है और सिटी राइट के लिए काफी अच्छा है इसका सालेंसर का साउंड भी बह बहुत अच्छी है बहुत ही ज्याद अच्छी है अच्छी की बात कर दो थ्री अंडर्ट फॉट्टी सिक्स से का सिंगल स्लेंडर एर कोल एंजिन और बीए सिक्स मॉडल में आ चुका यह भी पाउड़ निकालता है 19.1 बेच्प का पाउड़ पॉड़ एंड जो टॉर्क इस में टार को मिलता है फिर भी इस गाड़ी का काफी अच्छा परफॉमेंस है इस गाड़ी में आपको फ्रेंट और लिए डिच ब्रेक देखने को मिलता है और सिंगल चीनल लेगे जब्ल जाब स्टांड़र है इस लिस्ट में गाड़ी की बात करू वह बजच पलसर RS200 य लेकिन दोनों गाडियों के यूनिट में भी count नहीं है, फिलाल अभी escape count किये है, तो इसका जो count है, 2090 एंड 2020 में, और मोज़ लाग 18,000 यूनिट अल्रेडी बेच चुके है, और भी बेचने का इनका target है, गाड़ी की बात को ये fully fed bike है, split handlebar है, और ये most powerful bike है, अंडे 200cc, देखा जाए तो दूसरी काल्यों की comparison में, हाँ, KTM 200 से थोड़ा काम है, लेकिन इस price point में ये power मिलना, which is again a mind-blowing thing, गाड़ी का design बहुत अच्छा था, प्रेडियेटर टाइप का look आता है, फ्रेंट से dual projector headlight है, with LED eyebrows वाले, आपको DRS देखने को मिलता है, LED indicators मिलता है, LED tail light मिलता, मतलब full on LED, instrumentation part and part digital है, sport plus commuter type की बीच का आपको posture देगी, बैठने पे, tank size which is again good, तो मिलता फ्रेंट में आपको telescopic 4, पीछे मिलता है, monosock suspension, dual disc brake है, मतलब front and rear में, rotopetal disc है, single channel abys as a standard है, सबसे impressive चीज़ है, वो है इसका engine, 199.7 CC का single cylinder liquid cool engine है, जो की power put निकालता है, 33.8 BHP का power put है, जो torque इस गाड़ी में आपको देखने मिलता है, that is 18.7 Nm का torque, और इस गाड़ी में मिलता आपको 6 speed transmission, यस पूरे लिस्ट में यह एक गाड़ी है, जिसमें आपको 6 speed transmission देखने को मिलता है, प्रिफ्ट की बात करूब वो आप सुनेंगे तो आप वैसे हैरान हो जाएंगा, यस यह गाड़ी कब launch रही थी तब साभी तक चल रही है और इस गाड़ी में कोई changes नहीं किया, company ने B.A.6 model भी launch हो चुका है, लेकिन still one of the best selling bike है, इस design के साब से देखा जातो, almost 74,000 प्लस यह गाड़ी बेच चुक है, 2020 and 2019 में B.A.4, B.A.6 model मिला के, pricing की बात को तो पूरे list में सबसे low price है, 1.17 lakh for the actual room price, design वाज बात करूँ तो half feared bike है, उसमें projector light मिलता है, प्लस normal light मिलता है, मतलए dual light का setup देखने को मिलता है, analog part, digital instrumentation है, split handlebar है, split, seat आपको देखने को मिलता है, प्लस engine भी काफी अच्छा है, side exhaust की quality भी बहुत अच्छी है, front and rear में आपको disc brake देखने को मिलता है, single channel बेजर standard है, आज भी इस गाड़ी की quality की बात करूँ तो बहुत अच्छा है, बहुत जादा लोग पसंद करते है, क्योंकि engine काफी अच्छा मिलता है, आपको काफी अच्छे unipower and torque के साथ आता, 120cc का engine है, air cold engine है, जो के power output निकालता है, 19.8bhp का power output और जो torque आपको इस गाड़ी में देखने मिलता है, that is, 10.55 nutributes का torque और आप पी a fuel injection के साथ आच्छा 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 है, with catholic converter और इस गाड़ी में मिलता है, 5-speed transmission और अगर मैं बात करूँ इस गाड़ी के cycle parts की आच्छा आच्छा के साथ, काफी लॉंग है गाड़ी, that's why highway stability बहुत अच्छी है, so friend, कैसा लगाई information video about the best selling bike, देर लग के अंदर पाच, जो मैंने आज आज आपको इस वीडियो में बता है, so friend, अच्छा लगा हो, तो लाग करना, नेर तो subscribe करना और अच्छा लिए तो प् जये एhouओ लॉर साथ, कुटिए में डच्छा लगा हो, जIGN आपको य Taxi argumentD